नमस्कार दोस्तों आज आज आपको इस वीडियो के मादियां से मैं पानी से समबंदिद बिजनिस के बारे में बताओएंगो कि आप पानी का बिजनिस किस तरह से कर सकते हो मतलब कि पानी में water plant लगा कर आप किस तरह से business कर सकते हो और पानी से related ही कुछ दो तीन चीजे आप लगा करके अपने बिजनिस को कर सकते हो मतलब कि पानी से related है ये वीडियो तो पानी का बिजनिस आप किस तरह से कर सकते हो पानी बेच कर, पानी को साफ करके, उसका प्लांट लगा करके आप किस तरह से ये बिजनिस कर सकते हो किस तरह से काम करती है किस तरह से आप अपना बिजनिस कर सकते हो ठीक है दोस्तो तो चलिए शुरू करते हैं देगे दोस्तो कैई कमपनिया प्यूरी फाइड पानी बेच कर अच्छा खासा मुनाफ़क कमा रही है आप भी पानी का वेपार करके काफी फाइदा उठा कर एक व और शहर में लोग आरो ट्रीटमेंट का पानी पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं आप जिस भी शहर से हो आप अपने शहर में कहीं से भी बिजनिस को शूरू कर सकते हो दोस्तो इस प्लांट को लगाने के लिए कम TDS इस्थान को सेलेक्ट करना होता है इसका मतलब है कि हमें ऐसी जगे देखनी होती हैं जहां पानी खारा ना हो या फिर कम खारा हो दोस्तों इस वेपार को चलाने के लिए शुरू में ही लाइसेंस के लिए आविदन करने की जरूरत पड़ती है इस वेपार के लिए सरकार की तरफ से लाइसेंस के साथ आई एस आई संख्या प्राप् यह जार 20 लीटर का होता है और इस जार का प्रियोग पानी भरने के लिए होता है दोस्तो बाजार में वेपार के अनुसार चोटी बड़ी सभी तरह की पानी को शुद करने वाली मशीने उपलब्द हैं जो की 30,000 रुपे से लेकर 5,000,000 रुपे तक के मिल जाती है तो देखे दोस्तों जैसे के हम अपनी घर में आरो वगरे यह सब लगवाते हैं पानी को साफ करने के लिए लेकिन जब हम पानी का बिजनिस करते हैं तो इसकी मशीने बड़ी बड़ी मशीने आती है पानी को साफ करने के लिए जिसकी कीमत 30,000 रुपे से लिए के 5,000,000 रुपे तक की होती है क्योंकि वाटर प्लांट काफी महंगा बनता है मतलब महंगा लगता है तो यह सारी चीज़े यहाँ पर होती है दोस्तों इस water plant को setup करने का जो खर्च आता है वो 2,00,00 गुरुपे तक का आता है इसके अत्रिक अन्य आवशक्तों को पूरा करने में भी लगबग 2,00,00 का खर्च आता है इस तरह से इस वेपार को शुरू करने में कुल खर्च लगबग लगबग आपका 4,00,00 गुरुपे तक का होता है यदि आपका water plant हर घंटे लगबग 1,000 लिटर तक पानी purified करता है तो आपको प्रती महीने 40-50,000 गुरुपे तक का profit यहाँ पे हो सकता है दोस्तो पानी का वेपार करने के लिए chilling plant का भी इस्तमाल किया जाता है chilling plant मतलब पानी को chilled करना थंडा करना इसकी सहेता से तयार किया शुद जल शहरों में 10-15 लिटर वाले जार में बेचा जाता है इस plant की स्थावना किसी भी बहतर ground water वाले इस्थान पर करना सही रहता है इस plant में पानी को इतने कम तापमान तक ठंडा किया जाता है कि पानी में इस्थित बैक्टिरिया मर जाते है दोस्तो चीलिंग plant लगाने का setup भी water plant लगाने के setup की तरह ही होता है इस plant के लिए भी license लेना जरूरी है और इस plant में machine बदल जाती है मतलब दूसरी machine लग जाती है दोस्तो इस वेपार को शुरुआती तोर पर चलाने के लिए कुल राशी यानि की जो खर्चा लगता है यहापे वो 3-4 रुपे तक का होता है जैसे की मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ इसके बारे में इतने पैसे में आपको plant भी लग जाएगा और साथ में बाकिये के खर्चे भी यहाँ पूरे हो जाएगे दोस्तो इस वेपार की सहायता से आप आसानी से 30,000 रुपे से लेकर 40,000 रुपे तक बहुत ही आसानी से कमा सकते हो जैसे के मैं आपको अलड़ी बता भी चुका हूँ दोस्तो आइस क्यूब्स बिजनिस के लिए आपको फ्रीजर लगाने के अवशकता होगी और ये फ्रीजर किसी भी जगा पर रखा जा सकता है और इसके अंदर विभिन विभिन आकार के बर्फ जमाने के लिए जगा भी दी हुई होती है दोस्तों इस business को शुरू करने के लिए आपके पास एक लाग रूपे तक की राशी होनी चाहिए इसके लिए प्रियोग होने वाले deep freezer की कीमत लगबग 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 50,000 रूपे से शुरू होती है दोस्तों इस वेपार को नीमत रूप से करने पर आपको प्रतीमा 20,000 रूपे से लेकर 30,000 रूपे तक का profit यहां पर हो सकता है मतलब यह जो दूसरा तरीका मैं बता रहा हूँ उसका profit मैं आपको बता रहा हूँ आइस cubes वादा जो मैं आपको बता रहा हूँ इससे भी आपको काफी profit होगा मतलब कहने का यह है कि जो पानी बेचने वाली company होती है जैसे किनले हो गई, बिसलेरी हो गई, और भी तरह तरह की companies है बोटल्स आती हैं आपने पानी पिया होगा, आपको पता होगा तो उन सभी company की agency, dealership, distributorship बगरा लेकर के भी आप business जो है कर सकते हो मतलब इस तरह सभी आप लाखों का कारोबार कर सकते हो ठीक है दोस्तो, दोस्तो इस वेपार के लिए कुल 5-10 लाख रुपे के बीच में ही पैसों की आवशक्ता होती है मतलब इस जो एजनसी बगरा लेते हैं, dealership लेते हैं, इसमें लगबग 5-10 लाख रुपे जो पैसा जमा होता है एजनसी में, मतलब ये एक security money जमा करनी होती है, साथ ज़सा में माल भी मिल जाता है बेचने के लिए तो 5-10 लाख रुपे खर्चा तो आता ही आराम से, कोई भी किसी भी company के आप dealership ले लो, तो इतना रुपे तो लगता ही है बड़ डिपेंड करता है कि इस चीज की company के एजनसी आप यहाँ पे ले रहे हो आप Vivien water ATM company से water ATM की franchise ही भी ले सकते हो, मतलब पानी में water ATM machine भी लग रही है ठीक है, जसे ATM machine होती है जो पैसे निकालते हैं, तो बाकी चीजों में भी ATM machine लग रही है आजक़ ज exciting पीजा की ATM machine लग गी है, तो ऐसे पानी की ATM machine लग रही है जोधा पैसे डालो और पानी निकालो, ठीक है, बोटल निकलती है मतलब उसमें से, पैसे डालो और बोटल निकालो, वही एक लिटर, दो लिटर, तीन लिटर की बोटल होती होगी, एक दो लिटर की बोटल होती होगी, कुछ इस प्रकार से water ATM आज कर market में देखने को मिल रहे है ठीक है इसके बाद आप इस water ATM को अलग-अलग स्थान पर install करके वेपार शुरू कर सकते हो कहने का मतलब है आप water ATM कहीं भी लगा सकते हो और अपना बिजनी शुरू कर सकते हो और साथ इस वेपार में लगने वाली रा आप 25,000 रुपे से लिए 50,000 रुपे तक पैसा कमा सकते हो ठीक है यह लमसम लमसम है मतलब तो इस तरह से आप 3, 4, 5 तरह से पानी का बिजनी शुरू कर सकते हो water plant लगा सकते हो ice cubes बेज सकते हो agency ले सकते हो ठीक है तो यह 4 पास तरीके होता है पानी के business को करने के लिए ठीक ह मैं आपको लिए 4 घंटे में दे दूगा ऐसी business से जोड़ी और वी वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को जोड़ी सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना ताकि direct notification आपको मिले और आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख पाऊ तो इस वीडियो को दे जने बादा